हर रोज एक नई कहानी देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें हेलो दोस्तों तो कैसे हैं हम लोग आज जो कहानी हम सुनने वाले हैं उसका नाम है अलेफेंट एंड ट्रेंड्स तो कहानी शुरू करते हैं किसी जंगल में एक हाती रहता था वो बहुत अकेला था उसका कोई दोस्त नहीं था एक दिन उसने एक बंदर को देखा उसने सोचा क्यों ना मैं बंदर से दोस्ती कर लूँ तो वो फिर बंदर के पास गया उसने बंदर से कहा ओ बंदर भाई क्या हम दोस्त बन सकते हैं इसलिए हम दोस नहीं बन सकते। हाथी वहाँ से चला गी। उसके बाद हाथी एक खरगुष के पास गया। उसने खरगुष से कहा, क्या तुम मेरे दोस बन सकते हो। खरगुष ने कहा, नहीं भाई तुम बहुत बड़े हो, तुम अपने जितनों से ही चाह कर दोसी करो मेरे से नहीं उसके बाद हाथी वहाँ से चला गया और हाथी फिर मेंडक के पांस पहुंचा हाथी ने मेंडक से कहा ओ मेंडक मियां क्या तुम मेरे साथ दोसी कर सकते हो मेंडक ने कहा अरे नहीं नहीं तुम बहुत बड़े हो तुम तुम मेरी तना पुदक भी नहीं सकते हो और ना च्लांगे मार सकते हो तुम और मैं दोस्ती किस तरह करेंगे इसलिए रहने ही दो फिर हाथी भी वहां से मायूस होकर एक लोम्री के पास पहुँचा उसने लुम्री से कहा ओ लुम्री बेहन क्या हम दोस बन सकते हैं लुम्री ने जवाब दिया अरे नहीं नहीं तुम अपना साइस तो देखो अगर कभी मैं तुम्हारे पैर के निचे आ गई तो मेरी तो चटनी ही बन जाएगी हाथी वहाँ से फिर मायूस होकर वहाँ से चला गया कुछ दिन बाद हाथी ने देखा कि जंगल में हलचल मच गई और सारे जानवर भाग रहे हैं हाथी ने एक भालू को रोका और उससे पूछा क्या हुआ है जंगल में भालू ने जवाब दिया हम पर एक चीते ने हमला कर दिया है जिससे हम सब डर कर भाग रहे हैं वहाँ चीता तेजी से भागता हुआ आ रहा था उसने एक बंदर को दबोच लिया और उससे खाने ही वाला था कि वहाँ हाथी आ गया हाथी ने कहा अरे चीते भाई इसे छोड़ दो और इसे जाने दो चीते को गुस्सा आया उसने गुस्से से जवाब दिया जा जा अपना काम कर और मेरे काम में टांग भी अड़ा समझा हाथी को बहुत गुस्सा आया उसने चीते को जोर से एक लाद मारी जिससे चीता उड़ता हुआ दूर जाके गिरा और वो वहां से भाग गया हाथी ने जाकर सब को ये खुशखबरी दी सब ने उसकी ये बात सुनकर बहुत खुश हो गए और सब ने कहा आज से तुम हमारे सबसे अच्छे दोस्त हो हाथी भी खुश हो गया और फिर सब आपस में अच्छी तरह जिन्दगी गुजारने लगे तो दोस्तों आपको लोगों को आज की कहानी कैसे लगी अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सबस्क्राइब करें तैंक यू बाई बाई